अब वैसे तो इस साल मैंने 15 से भी ज़्यादा माइक्रोफोन टेस्ट करे हैं, बट ये वाला जो माइक्रोफोन है wireless microphone काफ़ी यूनिक है। छः ऐसे फीचर मैं आपको आज बताने वाला हूँ, जिनमें से एक जैसे आप अभी देख सकते हो मेरा यहाँ पे आपको नाम दिख रहा होगा, ये एक्चुअली एक ट्रांसमीटर है और ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं जो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ अबाउट this microphone जो है saramonic blink me B two, एक नया wireless microphone जो कि दो ट्रांसमीटर के साथ आता है। तो let's check out कि इस माइक्रोफोन में ऐसे क्या खास फीचर्स हैं जो इसको काफ़ी डिफरेंट और यूनिक बनाता है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़, जितना भी ऑडियो आप इस वीडियो में सुन रहे हो अभी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सारा आपको इसी सेरेमोनिक माइक्रोफोन से आने वाला है, सो that आपको आइडिया लग जाए कि इसका ऑडियो आउटपुट कैसा है। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो मुझे इस माइक्रोफोन के बारे में लगी वो है कस्टमाइजेबल टच स्क्रीन इंटरफेस। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे दोनों मेरे जो ट्रांसमीटर्स है दोनों में अलग अलग डिस्प्ले आ रहा है। और बढ़िया चीज़ क्या है, यहाँ पे मेरी मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका नाम है सेरेमोनिक, और इस तरीके से यहाँ पे मुझे ऑप्शन मिलती हैं कि मैं T X one T X two को दोनों को इंडिविजुअली कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला टी एक्स टू है, तो अगर यहाँ पे मान लेते हैं ये वाला मैं आइकन सेलेक्ट करता हूँ, अप्लाई कर देता हूँ, तो विद इन सेकेंड्स बेसिकली मैं कोई भी इसमें फोटो चेंज कर सकता हूँ। मान लेते हैं ये वाला मुझे लगाना है, अप्लाई किया, तो आप देख रहे हो विद इन सेकेंड यहाँ पे अपडेट हो गया। और बढ़िया चीज़ ये है कि जैसे आप यहाँ देखोगे मेरा नाम लिखा हुआ है यूट्यूब के लोगों के साथ, यहाँ पे मैंने कस्टम जो इसका प्रीसेट है वो अप्लाई किया हुआ है। और भी आप काफ़ी चीज़ें चेंज कर सकते हो। मान लेते हैं आपको अपनी फ़ोटो लगानी है, एक चीज़ मुझे बढ़िया लगी, अगर आप पॉडकास्ट कर रहे हो किसी गेस्ट के साथ, जल्दी से उनकी फ़ोटो लेके फ़ोन से वहाँ पे ही आप वो फ़ोटो अपडेट करके उनकी फ़ोटो उनकी ट्रांसमीटर में लगा सकते हो, जो एक बहुत यूनिक एक्सपीरियंस देता है। और मुझे लगता है अभी तक ये किसी माइक्रोफोन में नहीं आया है। It's a very different thing जो सेरेमोनिक लेके आया है। उसके बाद अपने सोशल मीडिया हैंडल डाल सकते हो, कोई भी फोटो जो आपको डालनी है वो आप इसमें अपलोड कर सकते हो, और ये आपको एक डिफरेंट एक्सपीरियंस देता है जो इस माइक्रोफोन को यूनिक बनाता है। और अगर मैं ट्रांसमीटर की बात कर ही रहा हूँ तो यहाँ पे बढ़िया चीज़ क्या है कि मुझे टच स्क्रीन मिलता है ट्रांसमीटर में, तो इस तरीके से मैं इसको स्वाइप करके अपना डिस्प्ले कितनी देर के लिए ऑन एंड ऑफ रखना है वो डिसाइड कर सकते हैं। सेटिंग्स हैं, म्यूट करना है वो भी आप यहाँ से ही ट्रांसमीटर से कर सकते हो, आपको अलग से रिसीवर पर नहीं जाना पड़ेगा। इवन इसके अंदर ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन है, वो मैं आगे आपको बताऊँगा। और इस तरीके से आप नीचे को अगर स्वाइप करते हो तो सारी सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं, on board recording, noise reduction जो हम आगे अभी देखेंगे, ट्रांसमीटर गेन आप एडजस्ट कर सकते हो, ब्राइटनेस, ये सारे फीचर्स आपको ट्रांसमीटर के अंदर ही टच स्क्रीन को यूज़ करके मिल जाते हैं। दूसरा फीचर जो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा इसमें वो है ऑनबोर्ड रिकॉर्डिंग का। और इसका बेनिफिट आपको एक्चुअली कब मिलता है, मान लेते हैं कि आप हर जगह अपना रिसीवर लेके नहीं जाना चाहते, जैसे अभी कैमरा में रिसीवर लगा है, मुझे चाहिए सिर्फ एक ट्रांसमीटर लिया और इससे मैं रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, तो इस तरीके से आप ऑनबोर्ड रिकॉर्ड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप टच स्क्रीन का यूज़ कर सकते हो या फिर आप शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो। नॉइस रिडक्शन बटन को डबल क्लिक करने से ऑनबोर्ड रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगा। और इसका बेनिफिट आपको तब मिलेगा जब आप मान लेते हैं साथ में रिकॉर्ड भी कर रहे हो इस तरीके से। और कई बार हमारे साथ ऐसा हुआ है कि जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे होते हैं ना तो तार थोड़ी सी निकल गई या हम तार लगाना ही भूल गए या माइक जैक की जगह हमने हेडफोन जैक में लगा दिया तो भी एज अ सेफ्टी ट्रैक आपके पास एक ऑडियो रिकॉर्ड हो जाएगा ऑन बोर्ड, जो कि अप टू 22 आवर्स है। तो आप एक ट्रांसमीटर में 22 घंटे तक का ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग ले सकते हो। वो भी अगर मैं टेक्निकली बात करूँ तो 24 बिट या 48 किलो हर्ट्ज पे इसका रिकॉर्ड होता है, it is actually considered a high quality audio. और अगर आप वॉइस ओवर करते हो तो भी आप इसका ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग जो है उस फीचर को यूज़ कर सकते हो। सिर्फ रिकॉर्डिंग का बटन दबाया, जो भी बोलना है बोल दिया और सीधा आप अपने इसको पीसी से लगा के उस ऑडियो को ट्रांसफ़र करके यूज़ कर सकते हो। अगली चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो है इसके मैग्नेटिक अडाप्टर्स, जो मुझे काफ़ी यूनिक चीज़ लगी, जो अभी तक मैंने कोई भी माइक्रोफोन में नहीं देखा है। तो अगर आप ये भी देखोगे जो अभी मैंने माइक्रोफोन लगाया है इसमें बेसिकली मैग्नेट लगा हुआ है और छोटे मैग्नेट्स तो सब माइक्रोफोन में आते हैं, बट मुझे ये चीज़ बढ़िया लगी कि यहाँ पे आपको चार मैग्नेट्स मिलते हैं, दो मैग्नेटिक क्लिप मिलता है और एक मैग्नेट कोल्ड शू माउंट मिलता है जो आप बेसिकली रिसीवर में यूज़ कर सकते हो। और ये जो पूरे ट्रांसमीटर और रिसीवर्स हैं ना, ये मैग्नेटिक होल्डर्स हैं, तो इस तरीके से आप कोई भी मैग्नेट या कोल्ड शू या क्लिप लगाना चाहते हो, रिप्लेस करना बहुत ईजी है। तो एक अडाप्टर से दूसरे अडाप्टर में अगर आपको जाना है तो कुछ माउंट अनमाउंट नहीं करना, सीधा मैग्नेट हटाया, दूसरा मैग्नेट लगाया और आप इजीली इस तरीके से इन ट्रांसमीटर और रिसीवर्स को यूज़ कर सकते हो। और अगर मैं रिसीवर की बात करूँ तो यहाँ पे भी आपको एक डेडिकेटेड डिस्प्ले मिलता है जिसको यूज़ करके आप काफ़ी सेटिंग्स चेंज कर सकते हो। बट एक चीज़ मैं हाईलाइट कर दूँ, यहाँ पे आपको तीन आउटपुट मोड्स मिलते हैं, मोनो, स्टीरियो, ये तो हर माइक्रोफोन में होता है, बट तीसरा फीचर भी एक एडवांस माइक्रोफोन वाला है जो कि एक सेफ्टी चैनल है। और ये सेफ्टी चैनल क्या करता है, एक ऑडियो नॉर्मल जितना भी आप गेन सेट करोगे उस पर रिकॉर्ड करेगा और एक माइनस सिक्स पे करेगा, जिससे अगर आपकी ऑडियो क्लिप होने के भी चांसेस हैं तो वो सेफ्टी ट्रैक को यूज़ करके आप एडिटिंग में वो सेफ्टी वाला ऑडियो यूज़ कर सकते हो, which make sure कि आपका जो ऑडियो है वो क्लिप ना हो। बट एक मेन क्वेश्चन जो wireless microphone के साथ आता है कि इनका बैटरी बैकअप कैसा है। तो अगर मैं बात करूँ रिसीवर का तो आपको ट्वेंटी फोर आवर्स तक का बैटरी बैकअप मिलता है। ट्रांसमीटर में सिक्स आवर्स ईच है, तो हर एक ट्रांसमीटर का छः घंटे का बैटरी बैकअप है। और बढ़िया चीज़ ये, इसका जो रिसीवर है ना वो एज अ चार्जर भी काम करता है। बहुत कॉम्पैक्ट सा एक ही यूनिट मिल जाता है जहाँ दोनों ट्रांसमीटर एक रिसीवर में अटैच हो जाते हैं और इस तरीके से आप इसको चार्ज कर सकते हो, जो दो से ढाई घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। अनलाइक अदर माइक्रोफोन जिनके लिए आपको पूरा किट या बॉक्स उठाना पड़ता है, ये एक बहुत compact and easy to carry unit बन जाता है। फोर्थ फीचर जो मुझे इस माइक्रोफोन में काफ़ी यूनिक लगा वो ये है कि इसके रिसीवर से आप ड्यूल आउटपुट दे सकते हो। तो मान लीजिए आपको 3.5 mm में भी आउटपुट देना है, सी टाइप में भी आउटपुट देना है, तो साथ ही साथ आप मान लेते हैं एक फ़ोन में और एक पीसी में ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो साइमल्टेनियसली। और ये चीज़ मैंने आज तक किसी माइक्रोफोन में नहीं देखी, स्पेशली इस बजट में। तो अगर आपका ऐसा रिक्वायरमेंट है कि भाई ड्यूल आउटपुट आपको देना है थ्री पॉइंट फाइव एम एम से भी और सी टाइप से भी, वो इस माइक्रोफोन से आप ईजिली कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट पे हम आते हैं जो कि है एक्टिव नॉइस कैंसलेशन। और अभी मैं इसी माइक्रोफोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ जैसे कि, तो अभी नॉइस कैंसलेशन ऑफ है, ठीक है। मैं थोड़ी देर के लिए चुप होऊंगा, फिर मैं यहाँ पे बटन दबा के नॉइस कैंसलेशन ऑन करूँगा एंड let's hear कि कुछ डिफरेंस आता है या नहीं।
ठीक है, तो अभी मैंने नॉइज़ कैंसलेशन ऑन किया तो आइडियली अब नॉइज़ कैंसिल हुई होगी, जब आपने सुना होगा पहले हल्की सी आवाज़ आ रही होगी फिर करेक्ट हुई होगी। एंड अभी जो मैं बोल रहा हूँ ये टेस्ट करने के लिए है कि नॉइज़ कैंसलेशन में यूजुअली क्या होता है, आवाज़ बहुत रोबोटिक सी हो जाती है। तो ये मुझे देखना है saramonic blink me 2 से कि भाई ऑडियो में कुछ चेंज आ रहा है नहीं आ रहा और कैसा आउटपुट आ रहा है। एक बार आउटडोर चलते हैं और वहाँ पर भी ये ट्राई करते हैं। तो अभी मैं अपनी यहाँ बालकनी में आ गया हूँ जहाँ पे आसपास ट्रैफिक है, गाड़ी वाड़ी की आवाज़ आ रही होगी, ऊपर एसी चल रहा है उसकी भी कुछ पंखे की आवाज़ होगी। तो अभी नॉइस रिडक्शन मैंने ऑफ किया हुआ है तो उसमें कैसा ऑडियो आ रहा है वो आपको आइडिया लग जाएगा। और अब एक बार नॉइस कैंसिलेशन ऑन करते हैं और डिफरेंस को सुनते हैं। ठीक है, तो अभी नॉइस कैंसिलेशन एनेबल कर दिया है मैंने। अब कुछ डिफरेंस आपको सुनाई दे रहा है नहीं, स्पेशली आउटडोर सिचुएशन में जहाँ पे मोस्टली आप अगर व्लॉग करने वाले हो या बाहर वीडियो बनाने वाले हो तो ये एक आपको आइडिया दे देगा कि इसका नॉइस रिडक्शन जो फीचर है वो कैसे काम कर रहा है। लास्ट स्पेशल फीचर जिसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा वो है इसकी मोबाइल एप्लीकेशन, because अभी भी कई माइक्रोफोन्स मार्केट में आ रहे हैं बट कोई डेडिकेटेड एप्लीकेशन नहीं है। इसमें तीन मेन यूजेस हैं। सबसे पहला है कस्टमाइजेशन, तो यहाँ पे आप जाके अपने दोनों ट्रांसमीटर्स को कस्टमाइज़ कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया कोई फ़ोटो चेंज करनी है, कुछ डिस्प्ले चेंज करना है, वो सब आप इस एप्लीकेशन से मैनेज कर सकते हो। उसके बाद आप इवन जो इसके बटन्स हैं ना वो भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। प्लस एंड माइनस वाले बटन जो रिसीवर के हैं वो एडजस्ट हो सकते हैं, ट्रांसमीटर के आपके जो बटन हैं नॉइस रिडक्शन और पावर वाले, उसको सिंगल प्रेस करने है, डबल प्रेस करने से क्या कुछ होने वाला है, वो सब आप इस एप्लीकेशन से कंट्रोल कर सकते हो। और यही नहीं, अगर मान लेते हैं कि आपको वॉइस ओवर रिकॉर्ड करना है तो ऐप के अंदर ही आपको ऑडियो का ऑप्शन मिलता है जहां आप सैम्पल रेट एडजस्ट कर सकते हो, लो कट फिल्टर लगाना है नहीं, आपका डेसिबल कितना एडजस्ट करना है, नॉइस रिडक्शन, सारी चीज़ें इस एप्लीकेशन से आप चेंज कर सकते हो। इवन अगर आपको वीडियो भी रिकॉर्ड करनी है वो भी आपको इसी के अंदर फीचर मिल जाता है। और यहाँ पे सही चीज़ ये भी है कि आपको ऑडियो लेवल भी साथ साथ दिखता रहेगा वीडियो बनाते हुए, तो आपका ऑडियो भी एक तरीके से सेफ रहने वाला है। तो ये थे कुछ छः इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग फीचर्स जो मुझे लगा कि saramonic blink me 2 को काफ़ी यूनिक एंड डिफरेंट बनाता है कंसिडरिंग इस प्राइस रेंज में जो बाकी माइक्रोफोन्स आ रहे हैं। आपको कैसे लगी ये वीडियो, कैसा लगा है माइक्रोफोन, कमेंट करके ज़रूर बताना। And I will see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.